जय हिंद दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग लाभ और हानि का क्वेश्चन नंबर 36 से लेकर के 40 तक का सॉल्व करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 36 को हम लोग यहाँ पर बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 में क्या कर रहा है, किसी वस्तु को 21 रुपए में बेचने से एक व्यक्ति को क्रय मूल्य के बराबर प्रतिशत हानि हुई, वस्तु का क्रय मूल्य कितना था। यहाँ पर कह रहा है कि वस्तु का जो सीपी है, मान लीजिए वस्तु का सीपी क्या है, एक्स है, तो उसको जो हानि होगा वो हानि भी क्या होगा, वो हानि हमारा एक्स परसेंट होगा। तो आपको बताना है वस्तु का क्रय मूल्य कितना है। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए हम लोग ऑप्शन का मदद लेंगे। हम लोग मानकर चलते हैं कि हमारा आंसर क्या है, सही 30 है। तो 30 हमारा क्या हो गया, सीपी हो गया। 30 हमारा क्या हो गया, सीपी हो गया। तो 30 का 30% हमको क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। अगर 30 का 30% माइनस करने पर अगर हमको क्या मिल जाए, 21 मिल जाए, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही हो जाएगा। तो 30 का 30% कितना हो जाएगा, तो 30 का 30% हो जाएगा 9, तो 9 हम घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, 21 आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा 21 दिया हुआ है, इसलिए हम लोग का ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर 70 भी दिया हुआ है, तो इसको भी हम लोग वेरीफाई कर लेंगे। क्योंकि इसको एग्जाम में वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए में ही केवल 30 दिया हुआ है, इसलिए हमारा ऑप्शन ए ही सही होगा। बट 70 को भी वेरीफाई कर लेते हैं। हमारा सीपी कितना है, 70 है, यानी कि 70 है। तो 70 का 70% क्या हो रहा है, हम लोगों को हानि हो रहा है। तो 70 का 70% कितना होता है, सत्तर सत्तर उनचास होता है। तो यहाँ पर 49 अगर हम लोग घटाते तो फिर भी क्या आता है, 21 आता है। यानी कि हमारा ए का दोनों ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए का दोनों आंसर क्या है, बिल्कुल सही है। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पर। क्वेश्चन नंबर 37 में क्या कर रहा है, किसी वस्तु को बेचने पर एक व्यक्ति उसके विक्रय मूल्य के 25% के बराबर लाभ कमाता है। मान लीजिए वो वस्तु कितना में बेच रहा है, 100 में बेच रहा है। तो 100 में बेच रहा है तो 100 का 25% उसको क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। यानी कि 100 रुपया में उसका लाभ कितना था, 25 था, तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, 75 हो गया। हमको यहाँ पर क्या बताना, उसका लाभ प्रतिशत कितना है, यानी कि 25 रुपया का उसको फायदा हो रहा है, जबकि उसका कॉस्ट कितना लग रहा है, 75 का हो रहा है। परसेंटेज निकालना है तो 100 से क्या करेंगे, गुना करेंगे, तो 25 से कम 25, 25 तिया 75, 100 बट्टा तीन, 100 बट्टा तीन का मतलब होता है तैंतीस पूर्णांक एक बट्टा तीन, इसलिए हमारा डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अब हम लोग बनाएंगे क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 में कह रहा है यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात 10 से 11 हो तो लाभ प्रतिशत कितना है। यहाँ पर क्या है हमारा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य यानी कि सीपी, जो कि कितना अगर 10 है तो हमारा सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, 11 हो जाएगा। यानी कि 10 रुपए के वस्तु को हम लोग कितना बेच रहे हैं, 11 में बेच रहे हैं, तो फायदा कितने का हो रहा है, एक का हो रहा है। और कॉस्ट कितना लग रहा है हमारा, 10 लग रहा है। यहाँ पर कर देंगे गुना 100, तो हमारा आंसर निकल कर आएगा, और हमारा आंसर निकल कर क्या आएगा, ये कट जाएगा जीरो, तो 10% हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। अब हम लोग बनाएंगे क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 में क्या है, एक साइकिल को 2850 में बेचने पर एक दुकानदार को 14% लाभ होता है। यदि यह लाभ 8% रखा जाए तो साइकिल का विक्रय मूल्य कितना होगा। अब यहां पर देख लीजिए, मान लीजिए कि साइकिल को खरीदा गया था 100 में और 14% का प्रॉफिट में बेचना होगा तो कितना बेचेंगे, 114 में बेचेंगे। लेकिन कह रहा है कि अगर हम 114% के तुलना में अगर आठ परसेंट का आठ परसेंट का प्रॉफिट में बेचे तो वस्तु को कितना में बेचना होगा, यानी कि हमको किसका वैल्यू निकालना, 108 का वैल्यू निकालना है। 114 का वैल्यू यहां पर क्या दिया हुआ, 2850 दिया हुआ। अब हमको क्या करना होगा, 114 से ये कितना कम है तो 6 कम है। अगर हम लोग इसको सोल्व करके 6 का वैल्यू निकाल ले, 6 का वैल्यू कितना है तो हम लोग आसानी से 108 का आंसर बता सकते हैं। तो इसको चलिए हम लोग काटते हैं, तो 19 का पहाड़ा में 114 आता है, 19 छक 114, और इसको अगर हम 19 से काटेंगे तो 19 से कम 19, 28 में से 19 गया तो हमारा बचा कितना 9, तो 19 पचे पंचानवे, यानी कितना बार में कट गया 150 बार में कट गया। तो 6 का वैल्यू कितना आया 150 आया, और 114 का वैल्यू कितना है 2850 है। अब 114 में अगर हम लोग 6 घटा दें तो क्या निकलेगा, 8 निकलेगा। तो 2850 में अगर हम लोग 150 घटाएं तो हमको किसका वैल्यू मिल जाएगा, 108 का वैल्यू मिल जाएगा। तो 2850 में 150 को घटा दीजिए तो हमारा आंसर निकल कर आएगा 2700, जो हमारा ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। अब हम लोग बनाएंगे लास्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 में कह रहा है 100 वस्तुओं में से आधी वस्तुओं को 20% लाभ पर तथा शेष वस्तुओं को 40% लाभ पर बेचा गया। मान लेते हैं 100 वस्तु का मूल्य है 100 रुपया, इसका आधा वस्तु क्या हो गया 50 हो गया, और शेष कितना बच गया 50 हो गया। अब इस 50 को, पहले 50 को क्या किया जा रहा है 20% के लाभ पर बेचा जा रहा है, तो 50 का 20% होता है 10, यानी कि 50 रुपए के सामान को कितना बेच देंगे 60 में बेच देंगे। आगे कहता है कि बाकी बचे 50% को 40% में बेचा जा रहा है, तो 50 का 40% कितना होता है तो पांच चौके बीस होता है, यानी कि 50 प्लस 20 70 में बेचेंगे। टोटल अर्निंग हमारा कितना हुआ सात छह तेरह, एक सौ तीस हुआ। आगे कहता है यदि सभी वस्तुओं को 25% के लाभ पर बेचा जाए, यानी कि 100 के वस्तुओं को 125 में बेचा जाए तो यह पहले से 100 रुपए कम मिलेगा। अब यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर हमको फायदा कितना मिल रहा है, 100 का वस्तु को 130 में बेचे तो 30% का लाभ मिल रहा है, और यहां पर 100 का वस्तु को हम लोग 125 में बेच रहे तो 5 का लाभ मिल रहा है, सॉरी 25 का लाभ मिल रहा है, यानी कि यहां का डिफरेंस कितना आ रहा है 5%। यानी कि यहां पर हमको 30 का लाभ मिलता है, यहां पर 25 का लाभ मिलता है, यानी कि अंतर कितना है 5% का अंतर है। बट यहां आंसर में क्या दिया हुआ है 100, यहां पर 100 का अंतर दिया हुआ है, यानी कि 5% बोल लीजिए या 5 वस्तु बोल लीजिए, तो 5 वस्तु का दाम यहां पर कितना हो जा रहा है 100 रुपया हो जा रहा है। हमको बताना एक वस्तु का दाम, तो इसको 5 से काट देंगे तो एक वस्तु बराबर कितना आ जाएगा 20 रुपया आ जाएगा, जो हमारा ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को आगे का 5 क्वेश्चन का सोल्यूशन बताऊंगा।